हालो दोस्तों गुड इबनिंग आपका सौगत है मेरे चैनल अर्थ अकेडमी पे आज हम पढ़ेंगे एक न्यू टॉपिक क्यूब वाइट के बारे में हम जाने के अच्छी तरीके से पूरे डीटिल क्या होता है कैसे बना होता है ठीक है देखेंगे हागे अब क्यूब अब हम रेक्टेंगल और स्क्वाइर पढ़ने के बाद यानि रेक्टेंगल और स्क्वाइर टूडी फिगर पढ़ने के बाद अब हम थ्रीडी फिगर में आएंगे थ्रीडी सेप्स के बारे में पढ़ेंगे थ्रीडी सेप में पहला जो सेप है वो हमारा है क्यूब वाइड का सबसे पहला सेप क्यूब वाइड का तो क्यूब वाइड बनता कैसे है कई सारे रेक्टेंगल को मिला कर बनता है Q body, दिखाते हैं आपको, दुझे कatar Fox, सपर रардर हो एक रेक्टेंगल यानि कई सारे आयत को मिला कर हमारा एक बनता है घनाव ठिक है घनाव इसी को कहते हैं घनाव या क्यूब बाइड ठिक है अब देखिए ये जो सेव हमारे हाथ में है क्यूब बाइड का यानि घनाव का वो हमने बोर्ड पर बना दिया है गमभू बगू तो जिसमें सबसे बड़ी साइड जो है वो लिंथ है यानि लम्बाई है ये चौड़ाई है ये उचाई है इसको हम कहते हैं घनाव घनाव या क्यूब बाइड esther है इसको कहेंगे हम घनाव या क्यूब बायड तो सबसे पहले इसके बारे में जानेंगे, बना कैसे है ये, तो देखिए हमारे सामने जो दिख रहा है, ये हमारे सामने दिख रहा है, तो इसमें हम देखेंगे faces कितनी हैं, surface कितने, कितने हम आयत से इसको मिलकर बनाए हैं, तो हम लिखना start करेंगे, 1, 2, 3, 4, यह 5, यह 6 तो देखिए 1, 2, 3, 4, और यह 5, और यह 6 यानि 6 faces से, 6 rectangles है या 6 आयत से मिलकर यह बना तो हमारा लिखेंगे number of faces, number of face equal to 6 कितनी faces हैं इसमें, कितनी फलक हैं फलकों की संख्याद फलकों की संख्याद equal to 6 फलकों से मिलकर बना है, यानि 6 rectangle से मिलकर यह बना है उसके बाद बुजाओं की संख्याद बुजाओं की संख्याद या इसी को कहते हैं number of age यानि number of age कितने हैं, इसमें किनारे कितने हैं, तो गिलना स्टाट करेंगे हम पहले इसमें गिलेंगे तो देखिए, one से स्टाट करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा तो टोटल बारा है, इसमें गिलते हैं, यह हमारे सामने वाली एक, यह दो, यह तीन, यह चार, यह पांच, यह छे, यह साथ, यह आठ, यह सामने से नौ, दस, एक ग्यारा, यह बारा टोटल हमारी 12, 12, 8 है, यह 12 हो जाएं है, ठीक है, 12, 8 हो गई, अब हम आते हैं, देख, फता करते हैं, इसमें वर्टेक्स कितने हैं, इसके वर्टेक्स या सिर्ष कितने हैं, एक, प्लिकेंगे, नमबर आफ एड़, सॉरी, नमबर आफ वर्टेक्स, नमबर आफ वर्टेक्स क्या हो जाएगा, गिनेंगे, या सिर्ष की संख्या, सिर्ष की संख्या, कितनी होगी, गिनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, तो नमबर आफ वर्टेक्स कितने हैं, एड़, अब देखी, इसमें देखेंगे नमबर आफ वर्टेक्स, तो एक, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, ए आठ, यानि हमारे आठ वर्टेक्स या सिर्ष हैं इसमें, तो जैसा ही इसमें है, सेम टू सेम, आज़े हमने इसमें बता दिया, अब हम इसका पढ़ेंगे, वॉलूम, या इसी को कहते हैं, आयतन, इसी को हम कहेंगे, आयतन, तो हमें किसी भी सेब का, अगर हमें वॉलूम लिकालना हो, कोई भी आकरती दिया हो, उसको, उसकी लंबाई, चोड़ाई और उच्छाई से मृटिप्लाई कर दें, लिंथ, वृट्थ और हाइट से मृटिप्लाई कर दें, तो हमारा वॉलूम आ जाता है, तो वही करेंगे तो आयतार एकोई टू लेंथ इंटू ब्रिट इंटू हाइट यानि लेंथ कि इंटू ब्रिट और इंटू हाइट लंबाई चौडाई और उचाई से अगरमें टिप्लाई कर दें तो हमारा वालूम आ करता है या एक तरीका और हम कर सकते हैं देखिए कि किसी भी सेर्फ करने वालूम लिकालना है तो बेस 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 एरिया इंटू हाइट किसी भी अक्रिदि का हमें अगर आयतन बताना हो तो उसके अधार त्ष्य तरफल यह बेस जो दिख़ रहा यहां के यह नीचे जैसे अगर हम इसका बालूम बताना है तो यह अगर एक वन नीचे ऊपर नीचे की तरफ है, तो वन का हमें area लिकाल लेना होगा और height से multiply कर देना होगा, इसका area लिकाल लेना होगा, तो volume आ जाएगा, अगर ये length हमारी L हो और ये width हो और ये width हो, तो इसका area कितना होगा, L into B, अगर L into B हमारा area होगा, तो लिखेंगे, यहा पर बेस एरिया क्या होगा एल इंटू बी अब हाइट क्या है हाइट है तो जाएगा एल इंटू बी इंटू एच या ल भी एच कि अधिए तो जब हमें किसी भी सेप का अगर वालूम लिकालना है तो हमें सबसे पहले बेस एरिया लिकालना होगा किसी भी आकृति का अगर हमें चाहिए तो सबसे पहले आधार का छित्रफल लिकालो आधार का छित्रफल लिकालके हाइट से मेंटिप्लाई कर देंगे तो भी हमारा आजाता है आयतन तो भी आजाएगा आयतन ठीक है तो कभी-कभी क्वेस्चन मे कई होता है बैसे एरिया डीन हुता हैं तो सीरी सीज़ेंगे अहां एल भी नहीं कोजेंगे इंगे बैस एरिया रखेंगे हाइट से leafly कर देंगे तो ठूरा गर्मा सब्सक्राइब आजाएगा चिक करаюсь अब बात करते हैं टोटल सर्फेस एरिया या सम्ट ंतल सर्फेस area of Qiglide या इसी को कहते हैं सम्पूर्ड सम्पूर्ड प्रिस्ट प्रिस्ट का मतलब क्या होता है छेत्र फ़ल उसके प्रिस्ट का छेत्र फल कितना है ये बताना होगा तो देखिये ये जैसे बॉक्स है अगर ऐसे रखा है तो यह लंबाई है ये लंबाई है पूरी अगर इसका होगा इसके ऊपर जो है इसके ऊपर जो है इसका भी LN2B हो जाएगा तो यहां भी हमें LN2B लिख लेते हैं यानि नीचे का जो होगा वही ऊपर का भी होगा LN2B अब हम देखते हैं इसका तो हमारे लिए अगर यह है अगर यह सेप देखें तो यह हमें बन जाएगा इसका एरिया लिका लेंगे तो चोड़ाई हमारी लंबाई का काम करेगी और हाइट जो काम करेगी हाइट जो काम करेगी वह काम करेगी चोड़ाई की तो एरिया क्या हो जाएगा बी इंटु एच जब इसका एरिया बी इंटु एच है तो इसका भी एरिया बी एच करेगा, तो हमारा एरिया क्या होजाएगा, L into H, जब इसका LH होगा, तो इसका भी क्या होगा, L, H, इसका भी LH होगा, आप फिरगर बेदेखते हैं, जैसे देखे हैं, L into B, ये नीचे वाला है, नीचे वाला, तो लंबाई और चोडाई, लंबाई चोडाई के इंटू हो जाएगा L into B, उसके ज़स्ट ऊपर वाली सेफ का भी क्या हो जाएगा L into B, अब इदर चलते हैं, यह वाली सेफ में इदर, तो इसका क्या है, इसका क्या है, B into H, तो यहाँ भी हो जाएगा B into H, क्योंकि हमारे लंबाई B हो जाएगी यहाँ पर, चवडाई H हो जाएगी, जब यह B into H है, तो यह भी क्या होगा, B into H ही होगा, ठीक है, अब हम सामने की बात करते हैं, सामने की बात, तो सामने के लिए लंबाई क्या है, L है, लेकिन चवडाई क्या है, सामने वाले सेफ के लिए, इसके लिए लंबाई तो L है, यहाँ से यहाँ तक चवडाई क्या ह है जब सामने है सामने है इसके पीछे भी क्या होगा है अगा है तो अब हम सब को जोड़ लेंगे संपूर्ण पृष्ट का मतलब होता है टोटल सर्फिस एरिया यानि सभी सर्फिस का area जोड के क्या होगा वो बताना है तो सभी यहां से लिखना स्टार्ट करते हैं LV तो उसके उपर LV फिर यह साइड में लिखते हैं BH तो फिर BH प्लस आगे वाले आगे वाले portion का लिखेंगे HL प्लस HL जोड देंगे 2LV प्लस 2BH प्लस 2HL कॉमन लेंगे 2 तो हो जाएगा 2LV प्लस BH प्लस HL यह हो गया हमारा टोटल सरफेस एरिया अब बात करते हैं डाइगोनल की क्यों वाइड का डाइगोनल या बिकर्ण क्या होगा बिकर्ण क्या होता है जैसे कोई कमरा हो कमरे में सबसे बड़ी राड अगर हमें रखना हो तो कहां से कहां रखेंगे तो सबसे बड़ी राड रख पाएंगे हम उसी को हम कहते हैं विकर्ण या सबसे बड़ी राड राड को जैसे हम इस कोने से अगर हम कमरे के माले जी यह कमरा है इस कोने से इस कोने तक हम जाएं तो हमारी यह सबसे बड़ी राड होगी इससे बड़ा पाइप हम नहीं रख सकते कमरे में इससे बड़ा कोई पाइप नहीं ले आकर रख सकते कमरे में तो इसका फार्मूला हम लारे में क्या होता है इसका फार्मूला होता है रूट का एल स्कॉयर प्लस बी स्कॉयर प्लस एच स्कॉयर एल स्कॉयर प्लस बी करेंगे ट्रिक है इतना डिवाइज करिए थैंक्यू कि अधिए